शरण में आए हुए की रक्षा करना हिंदू का धर्म है और अपने रक्त की अंतिम बूंद तक मैं धर्म का पालन करूंगा।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे पांच बड़ी फिल्मों के बारे में, जिसमें अक्षय कुमार की फिल्म सम्राट पृथ्वीराज, अजय देवगन की फिल्म Runway 34, आयुष्मान खुराना की फिल्म अनेक, कार्तिक आर्यन की फिल्म Bhul Bhulaiyaa 2 और साउथ की फिल्म मेजर शामिल है। और आपको बताएंगे इन पांच फिल्मों का आज का कलेक्शन और अभी तक का टोटल कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी आज box office पर बाजी और कौन बना box office इंडिया का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल Collection Tag को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बेल आइकॉन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन मूवीज के डेली box office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं अजय देवगन की फिल्म Runway 34 के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म में आपको अजय देवगन के साथ अमिताभ बच्चन और कई मल्टी स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था 80 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को इंडियन box office पर सिर्फ 1600 स्क्रीन मिली। लेकिन इसके बावजूद अजय देवगन की काफी अच्छी फिल्म चॉइसिंग होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म को लेकर काफी अच्छा वर्ड ऑफ माउथ रहा। लेकिन इसके बावजूद यह फिल्म अपने पहले दिन box office पर सिर्फ 3 करोड़ रुपए की ओपनिंग करने में कामयाब रही। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे दिन के box office collection में भी थोड़ी सी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर 4 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन और भी ज्यादा बढ़ा और अजय देवगन की काफी अच्छी फैन फॉलोइंग होने की वजह से फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को काफी अच्छी ग्रोथ पाते हुए 5 करोड़ 50 लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया, जिस वजह से माना जा रहा था फिल्म का आने वाले दिनों का कलेक्शन बढ़ेगा। लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म का पहले हफ्ते का box office collection उम्मीद के मुताबिक काफी कम रहा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते हिंदी box office पर सिर्फ 22 करोड़ 25 लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज आज 35 दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक अजय देवगन की फिल्म Runway 34 फिल्म का 35 दिनों का टोटल अभी तक का box office collection 37 करोड़ 12 लाख रुपए के आसपास रहा, जिस वजह से यह फिल्म अपने आधे बजट को भी रिकवर नहीं कर पाई। लेकिन अगर इस फिल्म से इस एपिसोड की दूसरी फिल्म अनेक की बात करें तो अनेक फिल्म में आपको आयुष्मान खुराना के साथ कई स्टार कास्ट नजर आए थे। वहीं इस फिल्म का बजट था 55 करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म की स्टोरी को भी पब्लिक ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग 3 स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से माना जा रहा था आयुष्मान खुराना जैसे बड़े एक्टर होने की वजह से यह फिल्म box office पर काफी बड़ा धमाका करेगी। लेकिन इसके बावजूद इस फिल्म का पहले दिन का ओपनिंग कलेक्शन उम्मीद के मुताबिक कई गुना कम रहा। वो फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर रिलीज होते सिर्फ 2 करोड़ 11 लाख रुपए की ओपनिंग की, लेकिन फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में थोड़ी सी मामूली सी ग्रोथ देखने को मिली। वो फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर मामूली सी ग्रोथ पाते हुए 2 करोड़ 30 लाख रुपए कमाए। लेकिन फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन और भी ज्यादा कम रहा, क्योंकि आमतौर पर बॉलीवुड फिल्मों का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन बढ़ता है, लेकिन इस फिल्म के कलेक्शन में काफी ज्यादा ड्रॉप देखने को मिला और अनेक फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को box office पर सिर्फ एक करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए के आसपास कमाई की। इसी के साथ इस फिल्म ने अपने चौथे दिन मंडे को ही box office पर दम तोड़ दिया। जी आपको बता दें, फिल्म ने अपने चौथे दिन मंडे को box office पर सिर्फ पचास लाख रुपए कमाए। और अगर फिल्म के अभी तक के टोटल box office collection की बात करें तो आयुष्मान खुराना की फिल्म अनेक को अभी तक box office पर रिलीज हुआ छह दिन से ज्यादा हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक अनेक फिल्म अपने छठे दिन यानी आज box office पर तैंतीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का छह दिनों का टोटल box office collection सात करोड़ उनचालीस लाख रुपए के आसपास रहेगा, जिस वजह से यह फिल्म सिर्फ अपने बीस से पच्चीस परसेंट को ही बजट को रिकवर कर पाएगी। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म Bhul Bhulaiyaa 2 के बारे में। आपको बता दें, यह फिल्म अक्षय कुमार की फिल्म Bhul Bhulaiyaa 2 की सेकंड पार्ट थी और इस फिल्म में आपको कार्तिक आर्यन के साथ कियारा आडवाणी लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं इस फिल्म का बजट था पैंतालीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म की स्टोरी से लेकर इस फिल्म की कॉमेडी पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स का दिल जीतने में कामयाब रही और पब्लिक और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को थ्री पॉइंट फाइव स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से इस फिल्म को लेकर काफी अच्छा वर्ड ऑफ माउथ रहा और कोई बड़ा सुपरस्टार इतना बड़ा कमाल नहीं कर पाया जो कार्तिक आर्यन ने करके दिखाया। जी आपको बता दें, बड़े सुपरस्टार फिल्म में ना होने के बावजूद कार्तिक आर्यन की फिल्म ने अपने पहले दिन box office पर चौदह करोड़ ग्यारह लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की, जिस वजह से यह फिल्म अब तक की बॉलीवुड की दो हज़ार बाईस की सबसे बड़ी ओपनर फिल्म साबित हुई। इसी के साथ इस फिल्म के दूसरे दिन के box office collection में भी काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली और फिल्म ने अपने दूसरे दिन box office पर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए अट्ठारह करोड़ चौंतीस लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म का तीसरे दिन का संडे का box office collection और भी ज्यादा बढ़ा। और फिल्म ने अपने box office पर तीसरे दिन संडे को काफी अच्छी ऑक्यूपेंसी पाते हुए तेईस करोड़ इक्यावन लाख रुपए का जबरदस्त आंकड़ा पार किया। लेकिन कार्तिक आर्यन के हेटर्स का मानना था यह फिल्म अपने चौथे दिन मंडे को box office पर दम तोड़ देगी और फिल्म box office पर फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन फिल्म ने अपने चौथे दिन मंडे को डबल डिजिट से ज्यादा की कमाई करते हुए मंडे का टेस्ट पास किया और लगभग दस करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए से भी ज्यादा का कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन और पहले हफ्ते के कलेक्शन की बात करें तो यह फिल्म अपने पहले हफ्ते box office पर 100 करोड़ रुपए के आंकड़े के आसपास पहुंचने में कामयाब रही। वो फिल्म ने अपने पहले हफ्ते box office पर बानवे करोड़ इकहत्तर लाख रुपए कमाए। लेकिन इस फिल्म को अभी तक box office पर रिलीज हुए आज तेरह दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक कार्तिक आर्यन की फिल्म Bhul Bhulaiyaa 2 अपने तेरहवें दिन यानी आज box office पर काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए चार करोड़ पैंतालीस लाख रुपए के आसपास कमाई कर रही, जिससे फिल्म का तेरह दिनों का total Hindi box office collection एक सौ सैंतीस करोड़ चौपन लाख रुपए से ज्यादा रहेगा और यह फिल्म जल्द ही एक सौ पचास करोड़ क्लब में शामिल हो जाएगी। लेकिन यह देखना काफी दिलचस्प होगा यह film life time box office पर दो सौ करोड़ रुपए के जादुई आंकड़े को टच कर पाती है या नहीं। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की चौथी फिल्म आदिविशेष की मेजर के बारे में। आपको बता दें, यह फिल्म रियल स्टोरी पर बेस्ड है और इस फिल्म को लेकर पूरे ऑल ओवर इंडिया के फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं, क्योंकि इस फिल्म को all over Indian box office पर कई लैंग्वेज में रिलीज किया जाएगा। लेकिन अगर फिल्म के बजट, स्क्रीन रिव्यू और कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का बजट पच्चीस करोड़ रुपए से ज्यादा है। लेकिन इस फिल्म को इंडियन box office पर उम्मीद के मुताबिक काफी कम स्क्रीन मिली। जी आपको बता दें, यह फिल्म पैन इंडिया फिल्म होने के बावजूद इस फिल्म को सिर्फ 1100 स्क्रीन पर रिलीज किया गया। लेकिन जब इस फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग हुई जहां पर इस फिल्म को काफी पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, क्योंकि पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 4 स्टार रिव्यू दिया और इतना पॉजिटिव रिव्यू मिलने की वजह से माना जा सकता है यह फिल्म box office पर रिलीज होते ही काफी बड़ा धमाका करेगी और हो सकता है यह फिल्म अपने पहले दिन इंडियन box office पर हिंदी फिल्मों के कलेक्शन को भी पीछे छोड़ दे, क्योंकि अभी तक की ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट के मुताबिक यह फिल्म अपने पहले दिन इंडियन box office पर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए 18 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग कर सकती है। और अगर फिल्म का कलेक्शन सही साबित होता है तो यह film life time box office पर 150 से 200 करोड़ रुपए का भी आंकड़ा पार कर सकती है। लेकिन अब बात कर लेते हैं इस एपिसोड की आखिरी फिल्म पृथ्वीराज के बारे में। आपको बता दें इस फिल्म का नाम चेंज कर दिया गया है, जिस वजह से इस फिल्म का नाम अब सम्राट पृथ्वीराज रखा गया है। इसी के साथ अगर फिल्म के बजट, स्क्रीन से रिव्यू, फर्स्ट डे कलेक्शन की बात करें तो इस फिल्म का बजट 300 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। इसी के साथ अगर फिल्म के रिव्यू और box office collection की बात करें तो अक्षय कुमार की फिल्म पृथ्वीराज को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और काफी अच्छी स्टोरी होने की वजह से इस फिल्म को पब्लिक से लेकर क्रिटिक्स ने 3.5 स्टार रिव्यू दिया। अगर फिल्म के फर्स्ट डे कलेक्शन की बात करें तो अभी तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक यह फिल्म अपने पहले दिन box office पर 11 करोड़ 50 लाख रुपए के आसपास ओपनिंग कर रही, जो कि इतने बड़े बजट की फिल्म के हिसाब से काफी कम है। तो दोस्तों आज के कलेक्शन के मामले में तो अदिवी शेष की फिल्म मेजर मारेगी box office पर बाजी, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में कार्तिक आर्यन बनेंगे बॉलीवुड के सबसे बड़े किंग। वहीं दूसरे नंबर पर रहेगी अजय देवगन की फिल्म Runway 34, तीसरे नंबर पर रहेगी अदिवी शेष की फिल्म मेजर, चौथे नंबर पर रहेगी अक्षय कुमार की फिल्म पृथ्वीराज और पांचवें नंबर पर रहेगी आयुष्मान खुराना की फिल्म अनेक। लेकिन अगर आपने इन पांचों फिल्मों को देखा है तो आपको इन पांचों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन पांचों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे इंडिया की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप? आपकी राय हम नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे इस वीडियो को लाइक करो और जाते जाते आपके और हमारे चैनल कलेक्शन टेक को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट इंडियन न्यूज के डेली box office की अपडेट मिलती रहेगी सबसे पहले।